अंग्रेजी बोलने की बिल्कुल बेसिक वाली क्लास आज करेंगे। बेसिक, बहुत ही बेसिक वाली क्लास है, क्योंकि इसके ऊपर बेस्ड आप वाक्य बनाने में गड़बड़ करते हैं, आप वाक्यों को अनुवाद यानी कि ट्रांसलेट करने में गड़बड़ करते हैं, आप बोलने में गड़बड़ करते हैं, यहाँ तक कि आप जब बारी आती है टेंस की या उसके ऊपर बेस्ड वाक्यों की, वहाँ पर भी गड़बड़ करते हैं। ये सारी गड़बड़ को आज हम लोग बिल्कुल छू मंतर कर देंगे आज वाली क्लास से, क्योंकि ये बेसिक क्लास है तो इसको सबसे पहले समझना बहुत जरूरी है। मैंने खाया, मैंने खा लिया, मैं खाता था, वह धूम्रपान करता था, वह धूम्रपान किया करता था। क्या आपको ये सारे वाक्यों में कंफ्यूजन होता है कि ये कौन सा वाक्य है, ये कैसे बन रहे बनेगा अंग्रेजी में और किस तरीके से इसका जो है अनुवाद होगा वो होगा? अगर आपको भी ये सारे के सारे वाक्य सिमिलर लग रहे हैं, मतलब एक जैसे लग रहे हैं और लग रहा है कि इन सबका जो ट्रांसलेशन है ना वो लगभग एक ही जैसा होगा, तो कंफ्यूजन आपको है, बहुत बड़ी वाली कंफ्यूजन आपको है। वो क्या कंफ्यूजन है, चलिए जानते हैं। वो कंफ्यूजन है यूज टू और अ सिंपल पास्ट की, used to versus simple past. इस ये जितना आसान दिखता है उतना आसान है भी। एक्चुअली बहुतों को आसान ये दिखता नहीं है, पर मैं बता दूं ये बहुत आसान है। कुछ छोटी-छोटी बातें हैं, छोटी-छोटी कड़ियां हैं जो आपको याद रखनी है और सही तरीके से जोड़ देनी है। बस आप बहुत बढ़िया तरीके से इसको समझ भी लोगे, डिफ्रेंशिएट भी कर पाओगे वाक्यों में और आराम से अनुवाद भी कर पाओगे वाक्यों का। Used to versus simple past, very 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 basic and yet very important topic. चलिए आज इसी को कवर करेंगे। बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम ये वाला करा दो। टेंस की क्लास भी जब मैंने डाली थी तो उसमें भी मैंने पूछा था, तो चलिए भाई आज इस क्लास को करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि क्या है, मतलब क्यों ये समस्या होती है और क्या बेसिक फर्क है, कैसे आप समझ सकते हैं, ये सारी चीजों को कवर करेंगे, है ना, और बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ कवर करेंगे तो आपको एकदम क्लैरिटी हो जाएगी। चलिए सिंपल पास्ट कह लीजिए या पास्ट इनडेफिनिट कह लीजिए, जो नाम आपको याद रखना आप चाहें आप रख सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। मेरा सजेशन होगा सिंपल पास्ट याद रखिए, सिंपल है, नाम में ही सिंपल है तो बढ़िया रहेगा, है ना। सिंपल पास्ट वाले जो वाक्य होते हैं, ध्यान से आप सुनिएगा, ये नियर पास्ट को दर्शाते हैं। नियर पास्ट, नियर पास्ट क्या होता है? नया टर्म लग रहा है? नहीं, बहुत ही आसान है, आपको बस समझने की जरूरी है। नियर पास्ट का मतलब नजदीकी में आप जो कुछ करते थे या ऐसा कोई काम जो आपने पास्ट में किया, और ये काम जो है ना नियर पास्ट का है, मतलब जस्ट अभी अभी खत्म किया या अभी खत्म हुआ, है ना, बिल्कुल नजदीक, नजदीक की भूतकाल की बात कर रहे हैं, नियर पास्ट उसको कहते हैं।
Used to का इस्तेमाल कहां पर होता है? Used to जो है, देखिए सिंपल पास्ट और Used to का फर्क पड़ रहे हैं, है ना। अभी तो सिंपल पास्ट क्या बता दिया, नजदीकी पास्ट की बात करेंगे तब। तो Used to कहां पर इस्तेमाल होता है? Used to तो सीधे सीधे वाक्यों में इस्तेमाल होता है। कहां पर होता है भाई? ये पास्ट हैबिट को दिखाने के लिए इस्तेमाल होता है। पास्ट हैबिट क्या होती है भाई? भूतकाल की पुरानी आदत और बीती हुई आदत, मतलब कोई आदत जो आपको थी, समझ रहे हैं बात को, थी कि बचपन में मुझे अंगूठा चूसने की आदत थी। ये ये वाला वाक्य जब आप अनुवाद करेंगे ना, ट्रांसलेट करेंगे, इस वाले वाक्य का ट्रांसलेशन करेंगे, तो यहां पर Used to इस्तेमाल होगा, समझे। यहाँ ये सिंपल पास्ट का वाक्य के हिसाब से ये ट्रांसलेट नहीं होगा, ये होगा Used to के हिसाब से। क्यों? क्योंकि अब तो आप बच्चे नहीं रहे ना, अब तो आप अंगूठा नहीं चूसते हैं, आप बचपन में करते थे, या फिर बचपन में मुझे क्रिकेट खेलने की आदत थी, अब थोड़ी खेलते हैं, है ना, बड़े हो गए हैं, अब ऑफिस वगैरह जाते हैं या जो भी स्कूल जाते हैं, जो भी करते हैं। ऐसी कोई आदत जो बचपन में थी पर अब नहीं है, है ना, या है भी तो आपको उसकी जानकारी नहीं है। आप अनुवाद कर रहे हैं Used to का इस्तेमाल करके दिखाने के लिए बचपन की आदत। तो सबसे पहले बारीकी से समझते हैं सिंपल पास्ट या कह लीजिए पास्ट इंडेफिनिट को। तो सिंपल पास्ट जैसा कि मैंने आपको बताया, ये नजदीकी पास्ट के बारे में बात करता है, ऐसा कोई काम जो आपने पास्ट में किया, और नियर पास्ट की बात करता है, ठीक है। जैसे मैं खाता था, मैंने खाया, मैंने खा लिया। देखिए जितना बोलूं उतना ही याद रखिएगा। मैं खाता था, या तो आप ये बोलेंगे मैंने खाया, पार्टी में गए आपने खा लिया, क्या बोलते हैं? हाँ हाँ, किसी ने पूछा कि अरे भाई साहब आपने खाया, क्या कहते हैं? हाँ मैंने खाया, या हाँ हाँ मैंने खा लिया। ये क्या हुआ? खाना कब फिनिश किया आपने? तीन साल पहले? नहीं, अभी तीन मिनट पहले। प्लेट जस्ट आपने रखी, हाथ धोया और आपसे जिसने पार्टी रखी उसने पूछ लिया भाई साहब आपने खाना खाया? क्या जवाब देते हैं? मैंने खा लिया, या मैंने हाँ हाँ मैंने खाया, कहते हैं ना। ये आपने जस्ट किया, तो यहां पर ये सिंपल पास्ट का वाक्य बनेगा। समझते हैं कैसे आप पहचान सकते हैं कि वाक्य सिंपल पास्ट का है या नहीं। वाक्य के अंत में अगर आपको या, ये, यी दिख जाए, या तो ता था, ती थी, ते थे, ये दिख जाए, जितना बताऊंगी उतना दिखेगा तभी काम करेंगे, ठीक है। अब मैंने खा लिया है, हाँ दिस इज एकदम अलग, एकदम अलग, एकदम अलग वाक्य है, ठीक है। अगर आपको वाक्य के अंत में दिखे या, ये, यी, या दिखे ता था, ती थी, ते थे। उदाहरण के तौर पर मैंने खाया, या दिख गया। मैंने खा लिया, या दिख गया। मैं खाता था, ता था दिख गया। यहां पर मैंने खाया है, देखिए मैंने या है नहीं बताया है, मैंने सिर्फ या बताया है आपको, या ये यी, एक्स्ट्रा कुछ नहीं बताया, तो इसको ध्यान रखेंगे। तो ये ऐसे कुछ वाक्य दिखेंगे आपको, मैंने खाया, मैंने खा लिया, मैं खाता था, ये तरीके के वाक्य जो हैं वो सिंपल पास्ट के वाक्य हैं। समझते हैं सिंपल पास्ट का जो अनुवाद है, जो ट्रांसलेशन है वो कैसे होगा, ठीक है। तो यहां पर सब्जेक्ट के साथ ध्यान दीजिएगा, बहुत जरूरी है, सब्जेक्ट के साथ we to का इस्तेमाल होगा, वर्ब के सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। यहीं पर कैच है, इसी के वजह से वाक्य गलत बनते हैं सिंपल पास्ट वाले और यूज टू वाले, है ना। सब्जेक्ट के साथ वर्ब का सेकंड फॉर्म लगेगा। सब्जेक्ट यानी कि I, you, we, they, he, she, it या नाम, जो मैंने इस तरफ लिख रखे हैं, आपको दिख रहा है, है ना। We to verb यानी कि खाना पीना, हंसना गाना, रोना खेलना, आना जाना, तैरना, कूदना, फांदना, ये सारे क्या हैं, ये वर्ब है। लेकिन सीधे सीधे वर्ब नहीं लगेगा, वर्ब का सेकंड फॉर्म लगेगा, we to लगेगा, राइट। वर्ब के ऊपर क्लास नहीं देखी तो वो जरूर देख लीजिएगा। We to लगेगा, राइट। कैसे, चलिए बताती हूं। मैंने आपको बताया कि सिंपल पास्ट वाले वाक्य जो हैं सब्जेक्ट प्लस we to से बनेंगे, ये बताया। उदाहरण के तौर पर मैंने, मैं खाता था, मैंने खाया, मैंने खा लिया, ये तीनों वाक्य आप इन्हीं तीनों में से किसी एक तरीके से अपनी बातचीत करते होंगे रोजमर्रा की, है ना। इसका जो ट्रांसलेशन होगा कुछ ऐसा होगा, सब्जेक्ट के जगह पर आई है मैं, कौन है, मैं, है ना, मैं यानी कि आई, खाता था, खाया, खा लिया, ये जो भी है ये खाने से रिलेटेड क्रियाएं हैं, है ना। खाना यानी कि ईट, और ईट का we to क्या होता है, ate, A T E ate, तो आई एट क्या बन गया, आई एट। और उदाहरण देखते हैं बेहतर समझने के लिए। वह जाता था, वह गया, वह चला गया, ही वेंट। वह यानी कि ही सब्जेक्ट हो गया हमारा, जाना यानी कि गो, इसका V two went, he went. Hey everyone, welcome to Be Banker spoken English class. स्वागत है आपका आज की क्लास में। मैं हूं प्रीति मैम और आज बहुत ही बेसिक वाली क्लास कर रहे हैं, used to versus simple past. ये बेस क्लियर नहीं होगा तो अंग्रेजी बोलने का सपना जो है वो गड़बड़ हो जाएगा, यानी कि आप गड़बड़ बोलने लगेंगे अंग्रेजी, है ना।
तो बहुत बढ़िया क्लास होने वाली है आज, बहुत बढ़िया, अभी तक आपको पता चल ही गया होगा। तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर डालिए, बेल आइकन नहीं दबाया है तो वो भी जल्दी से दबा करके ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए और टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाइए ताकि अगर बाय चांस गलती से क्लास मिस हो जाए तो टेलीग्राम पर आपको क्लास जरूर मिल जाए। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं और उदाहरण से समझते हैं कैसे हो रहा है। मैं खाता था, मैं खाता था, मैंने खाया, मैंने खा लिया, आई एट। आई यहाँ पर सब्जेक्ट है, ईट यहाँ पर वर्ब है, वी टू लगना है तो एट हो गया हमारा काम डन। तुम पढ़ते थे, तुमने पढ़ा, तुमने पढ़ लिया। यू तुम यानी कि यू और पढ़ना यानी कि स्टडी, स्टडी का second form studied, you studied. तुम पढ़ते थे, तुमने पढ़ा, तुमने पढ़ लिया, you studied. हम लोग लिखते थे, हम लोगों ने लिखा, हम लोगों ने लिख लिया। हम लोग यानी कि we subject हो गया हमारा, लिखना वर्ब हो गया, लिखना का सेकंड फॉर्म रोट, राइट यानी कि रोट, वी रोट। वे लोग खेलते थे, उन लोगों ने खेला, उन लोगों ने खेल लिया। वे लोग या उन लोग, उसकी अंग्रेजी होती है दे, ये सब्जेक्ट है हमारा। खेलना यानी कि प्ले, प्ले का second form played, they played. वह खाना पकाती थी, उसने खाना पकाया, उसने खाना पका लिया। अब पकाती थी जब यहाँ पर है तो समझ आ गया कि लड़की की बात हो रही है, फीमेल की बात हो रही है, महिला की बात हो रही है, तो शी का इस्तेमाल हो गया, शी हमारा सब्जेक्ट हो गया। खाना पकाना, कुक, कुक का second form cooked, she cooked. यह उड़ता था, यह उड़ा, यह उड़ गया। इट फ्लू, यह यानी कि इट, उड़ना, फ्लाई, फ्लाई का second form flew, it flew. Shweta गाती थी, श्वेता ने गाया, श्वेता ने गा लिया। श्वेता भाई नाम है और ये एज इट इज हो गया, यहाँ पर नाम हमारा सब्जेक्ट है और गाना यानी कि सिंग, इसका we to sang, Shweta sang. Rahul हंसता था, राहुल हंसा, राहुल यहाँ पर नाम है, राहुल ही यहाँ पर सब्जेक्ट भी है। हंसना, लाफ, लाफ का second form V two laughed, Rahul laughed. ये हो गया हमारा यहाँ पर वाक्यों का सिलसिला जो है, हमने सारे सब्जेक्ट्स को कवर कर लिया with lots of examples, right. तो ये अगर आपने तो छोटे-छोटे वाक्य बना लिए, यहाँ पर सिंपल पास्ट बिल्कुल क्लियर हो गया, हो गया ना। लेकिन बारी आती है फंसने की एक और जगह पर, जहां पर बात होती है थोड़े बड़े वाक्यों की। मैं बताऊं, फंसने वाली कोई बात नहीं है, बहुत आसान है। उदाहरण देखिए, अगर थोड़े बड़े वाक्य होंगे ना तो उसमें एक चीज ऐड हो जाएगी जो कि है ओ डब्ल्यू। देखिए यहां तक तो सेम है ना, सेम है सब्जेक्ट प्लस वी टू, यही बता के आ रही हूं अभी। ओ डब्ल्यू ऐड हो गया यहाँ पे। ओ डब्ल्यू का मतलब क्या होता है? अदर वर्ड्स। क्या होता है? Other words. Subject V two plus other words. जैसे उदाहरण के तौर पर, उसने फल खा लिया, उसने फल खा लिया। अगर आप फल को हटा दें तो आपको नोटिस होगा कि उसने खा लिया, ये वाक्य तो अभी अभी मैंने आपको बनवाया, बनवाया ना अभी अभी। यहां पर क्या एक्स्ट्रा ऐड हुआ? फल ऐड हुआ। फल की अंग्रेजी क्या होती है? फ्रूट्स। तो यहां तक तो सेम बना, subject plus V two, extra जो ऐड हुआ उसको लास्ट में लिख देंगे, ही एट फ्रूट्स, उसने फल खा लिया, ही एट फ्रूट्स। ठीक है, बस ऐसे ही वाक्यों को बनाते चले जाना है आपको, राइट। आगे बढ़ते हैं और अब समझते हैं Used to, जिसके वजह से सारी कंफ्यूजन होती है। यहां तक सब समझ में आ गया, जैसे ही Used to की एंट्री होती है वैसे ही कंफ्यूजन चालू। जी नहीं, आप गलत सोच रहे हैं, Used to में कोई कंफ्यूजन अब आपको नहीं होगी। क्यों, चलिए जानते हैं। Used to का मैंने क्या बताया आपको, Used to क्या बताता है आपको? Used to ऐसे वाक्यों में इस्तेमाल होता है जो पास्ट हैबिट बताते हैं। क्या बताते हैं? पास्ट हैबिट बताते हैं, भूतकाल की पुरानी आदत या बीती हुई आदत के बारे में बात करते हैं। उदाहरण के लिए समझ लीजिए, वह धूम्रपान किया करता था, ये एक वाक्य है जो पास्ट हैबिट को हमारी बता रहा है। वह धूम्रपान किया करता था या वह धूम्रपान करता था, ये आप एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं जिनके बारे में आप जानते हैं कि करता था, वो धूम्रपान क्या करता था, अभी करता है नहीं करता है उसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हमें पता है था कि वो करता था, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो वह धूम्रपान करता था या वह धूम्रपान किया करता था, ही Used to स्मोक। यहां पर Used to की एंट्री होगी बिल्कुल ग्रैंड वाली, क्योंकि हमने पास्ट हैबिट की बात करी है, उसके पुराने जीवन की बात करी है भाई कि उस वो धूम्रपान किया करता था, है ना, ही Used to स्मोक। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा? क्या इसका स्ट्रक्चर होगा? बिल्कुल होगा। क्या होगा समझ लीजिए, सब्जेक्ट प्लस Used to. क्यों Used to पढ़ रहे हैं इसीलिए Used to. साथ में इसमें वी वन लगेगा। मेजर मेजर डिफरेंस, इस डिफरेंस को जानने के लिए देखिए वी वन वी टू में जितना बड़ा गैप है ना उतना ही बड़ा गैप है ये, है ना, बहुत बड़ा गैप है कि नहीं ये बताइए। वी वन और वी टू अलग अलग है ना, दोनों अलग अलग वाक्यों में इस्तेमाल होते हैं ना, तो यह ये चीज आपको, ये फर्क आपको याद रखनी होगी। दोनों के स्ट्रक्चर्स अलग हैं तो वाक्य सेम कैसे हो सकते हैं, सोचने वाली बात है, है ना। स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा, subject plus used to plus V one, verb का पहला रूप। जैसे वह धूम्रपान करता था, ही Used to स्मोक।
He used to smoke. कैसे पहचानेंगे वाक्य को? ता था, ती थी, ते थे अगर वाक्य के अंत में दिखे, या फिर या करता था, ये करते थे, ये करती थी, ये दिखे तो आपको यहाँ पर Used to का इस्तेमाल करना है। लेकिन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए, सारे पॉइंट्स कौन कौन से? सबसे पहली बात तो Used to जब लगेगा तो we one का प्रयोग होगा, ये मेजर डिफरेंस है, इसको आप याद कर लीजिए। और कॉन्सेप्ट भी साथ में याद करिए कि Used to का इस्तेमाल भूतकाल की आदत को दर्शाने के लिए किया जाता है, तो वो बिल्कुल ही अलग है सिंपल पास्ट से, ठीक है। चलिए और उदाहरण देखते हैं तो समझ आएगा। और दोबारा से एक बार रिवाइज कर लीजिए कि Used to का इस्तेमाल, मेरे साथ बोलिए, Used to का इस्तेमाल भूतकाल की आदत या भूतकाल में हमेशा होने वाली क्रिया के लिए किया जाता है। रिपीट करिए आप इसको, आप इसको पांच बार रिपीट करिए, आपको अपने आप याद हो जाएगा, राइट। चलिए हम लोग उदाहरण देखते हैं। वे क्रिकेट खेला करते थे, वे क्रिकेट खेला करते थे। They used to play cricket, they used to play cricket. वे पुणे में रहते थे या वे पुणे में रहा करते थे। They used to live in Pune, they used to live in Pune. यह पहले चलता था, किसी मशीन की बात करें, मान लीजिए आपके पास टीवी है जो अब नहीं चलता, आप क्या कहेंगे किसी को दिखा के कि अरे ये ना ये पहले चलता था। It used to run before, it used to run before, ये पहले चलता था। It used to run before. Train पहले कोयले पर चलती थी, पहले चलती थी ना भाई कोयले पे, किसको किसको याद है? ट्रेन चलती थी ना पहले कोयले पर। अच्छा अभी कैसे चलती है? बिजली से चलती है, नहीं तो डीजल से चलती है, है ना। पहले कोयले पर चलती थी, हमने पढ़ा है बुक में, है ना, कि ट्रेन पहले कोयले पर चलती थी। The train used to run on coal before, coal यानी कि कोयला। The train used to run on coal before. ये वाले वाक्यों में यहां पर आपकी समझ काम कर रही है कि ये पिछले की बात हो रही है, पहले की बात हो रही है, तो यहां पर आपको Used to का इस्तेमाल करना होगा। ये समझना होगा आपको कि वाक्य को पढ़ के, वाक्य को बोलने से पहले समझेंगे कि ये भूतकाल की आदत वाली वाक्य तो कहीं नहीं है। अगर है तो Used to का इस्तेमाल करेंगे, नहीं है नियर पास्ट को बता रही है तो सिंपल पास्ट का इस्तेमाल करेंगे, राइट। चलिए क्विक से एक रिवीजन कर लेते हैं कि सिंपल पास्ट और Used to में क्या डिफरेंस है। सिंपल पास्ट या पास्ट इंडेफिनिट जो कह लीजिए, नियर पास्ट को बताता है, नजदीकी में जो आप कुछ करते थे या ऐसा कोई काम जो आपने पास्ट में किया, जस्ट फिनिश किया, वो सिंपल पास्ट की कैटेगरी में आ जाता है।
इसका structure subject plus V two होता है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म होता है और यूज टू का इस्तेमाल वहीं पर उलट उसके पास्ट की हैबिट, भूतकाल की आदत या बीती हुई आदत, भूतकाल की पुरानी और बीती हुई आदत को दर्शाने के लिए किया जाता है। इसका structure subject plus use to plus V one होता है। ये बेसिक डिफरेंस, ये बेसिक क्लास, ये बेसिक चीज आपको याद रखनी होगी जब आप अंग्रेजी वाकई सही तरीके से बोलना चाहते हैं, राइट। तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास, बिल्कुल धुआंधार, बिल्कुल एकदम तेज तर्रार वाली क्लास है ना, थी ना। चलिए कमेंट करके मुझे बताइए कि क्लास कैसी लगी। क्लास बढ़िया लगी है तो क्लास को शेयर करिए सबसे पहले, फिर क्लास को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर डालिए। टेंसेस की ई बुक आ चुकी है बता दूं, तो इसके लिए आप टेलीग्राम के चैनल पर ज्वाइन कर लें और वहां पर पूछ लें कैसे आपको ये ई बुक मिल सकती है। बेसिक प्लस spoken english की ई बुक और इसकी फ्री कोर्स के लिए भी आपको टेलीग्राम पर आना होगा और वहीं पर बात कर लीजिए कि आपको ये कैसे मिल सकती है। मिनी spoken english कोर्स और इसकी बुक के लिए भी टेलीग्राम पर आ जाइए और वहां पर बात कर लीजिए कैसे आप इसको पा सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर आने के लिए इस लिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं, इस नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको वहां पर बी बैंकर एजुकेशन सॉल्यूशन लिखा हुआ दिखे, जहां पर आपको अट्ठारह हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स दिखे। वही channel B banker education solution का ऑफिशियल चैनल है, वहीं पर आपको ज्वाइन करना है, उसी चैनल को ज्वाइन करना है और रोज की हमारी जो अपडेट्स हैं, क्लासेस कब आ रही हैं, क्या क्लास आई है, क्या ऑफर चल रहे हैं, क्या कोर्स करा रहे हैं, क्या कोई फ्री कोर्स करा रहे हैं, ये सारी डिटेल्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाया करेंगी। वहां पर आप पेड कोर्सेज की जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं कि इनकी अगली बैच कब शुरू हो रही है, जैसे कि प्रीमियम spoken english का कोर्स है, बेसिक इंग्लिश रीडिंग का कोर्स है। ये कोर्सेज जो हैं आपको वहां पर पता चलेंगे कि कब इनकी बैचेस जो है स्टार्ट हो रही हैं। तो टेलीग्राम पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्लास को लाइक नहीं किया है तो वो भी मत भूलिएगा और शेयर करना भी मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker Spoken English.